ओम स्री गनी शायनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 अपरेल रविवार के रासी फल्क के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेश रासी वालों के लिए रविवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होने की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्चक्ताओं पर आज आप खरे उतरने का प्रियास करें दोस्तो आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्तार होगा और आप प्रकर्ती और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हितू अनेको योजनाएं आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अठकी हुई आपकी अनेको एक्छाओं की आज पूर्ती होगी जैदुस्तो साती सात आज आपके लिए दूर की यात्तराएं भी होगी जो आपके लिए अती लाबकारी सिद्ध होंगी और उनके दूरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साती सात आपके मान सम्मान में भी वरद्धी होगी मल्टी लैस्नल कंपनियों में कार्रे करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महत्व कांच्छाओं के आज पूर होने की संभावना है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती है भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा है अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल है साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगर्ती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके पिल्णाओं में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वे महनत कामियाब हो जाएगी साथ ही साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल्चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्छा आपको सहयोग पाने के लिए प्रेदित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ बहतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावनाय उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों अपात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेस के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस छित्र के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथी साथ आपको अपने करे छित्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश रकता है क्योंकि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है अत्वा कोई आपके विरुद कोई चाल चल सकता है जिसके कारण आपको मान हनी उठानी पड़ सकती है अपना कार्य आप पूरी इमयंदारी से करें किसी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिसानी उठानी पड़े जिन दोस्तों आफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वहें आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोड़ी चुपे नुकसान पहुचाने का भी प्रियास कर सकते हैं जिसके कारण आफिस में आपकी छवी को नुकसान उठाना पड़ सकता है सावधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं अजाब की लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तो आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हन देगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके प्रणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साथी के साथ मदूर संबंद होने की भी संभावना बढ़ सकती है तथा आवश्यक्ता अनुसार हर जगा जीवन साथी का भी शयुग आपको प्राप्त होगा इसलिए जीवन साथी के साथ मदूर संबंद बनाए रखना आपके लिए बहतर हो सकता है दोस्तो साथी साथ आपको यह बात का विध्यान रखना चाहिए कि प्यार और रिस्ते अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिस्ते में अडियल रवया मत अपनाईए और हवा के रुक को देखते हुई कोई कारे कीजिए जोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जोस्तो इसे दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवासाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फलदाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्तिती काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनेको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हाँ दोस्तो आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिती काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वैपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यारकियों के लिए भी आज का दिन बहुत ही अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो घर में के गिरहों की यूती आपके स्वास्थ को प्रभावित कर सकती है इसलिए एक नियम स्वस्ट रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेयर शुपाय क्या है दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत रहूने के बाद काली हल्दी की एक गाठ लें इसके बाद आप इस एक गाठ को भगवान शुरेदेव का समरण करते हुए बहते हुए पानी में प्रवाइत कर दें और साथ साथ अपनी मनों काम नए मांगे या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुर्यदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल नहीं हैं सम अच्छे दिल से कमेंट समोक्स में जैशुर्यदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद